नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से Nutrition 99 में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कच्चे लहसुन के बारे में। दोस्तों कच्चा लहसुन अगर आप खाते हैं तो आपको क्या-क्या फ़ायदे मिलेंगे, इसे किन लोगों को नहीं खाना चाहिए और खाने का सही तरीका क्या है, इन सभी विषयों के बारे में इस video में हम लोग बात करेंगे। तो अगर आप कच्चा लहसुन खाना चाहते हैं या फिर आपने थोड़ा सा भी कच्चे लहसुन के बारे में सुना है तो ये video आपके लिए है। तो video को एंड तक ज़रूर देखिए। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को Subscribe ज़रूर कर लें। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कच्चा लहसुन खाने के फ़ायदों के बारे में। दोस्तों लहसुन में बहुत बढ़िया एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं जो कि हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाती हैं। दोस्तों अगर आप सर्दियों में बहुत जल्दी बीमार हो जाते हैं, आपकी इम्यूनिटी बहुत वीक है, तो आपको कच्चा लहसुन खाना चाहिए। दोस्तों कच्चा लहसुन आपके लंग्स यानी कि फेफड़ों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। जो लोग स्मोकिंग करते हैं या फिर पॉल्यूटेड जगह पे रहते हैं जैसे दिल्ली वगैरह में, या फिर किसी ऐसी जगह पे जॉब करते हैं जहाँ बहुत ज़्यादा पोल्यूशन रहता है, तो आपको सुबह खाली पेट कच्चा लहसुन ज़रूर खाना चाहिए। दोस्तों कच्चा लहसुन आपके दांतों के लिए भी फ़ायदेमंद माना जाता है। जिन लोगों के दांतों में सड़न रहती है या फिर मुंह से बदबू आती है तो उन्हें भी कच्चा लहसुन ज़रूर खाना चाहिए। कच्चा लहसुन mardo ke liye रामबाण औषधि माना जाता है। दोस्तों जो मर्द ईडी की प्रॉब्लम से परेशान है, इरेक्टाइल डिसफंक्शन की प्रॉब्लम से परेशान है, अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पाते, उन लोगों को कच्चा लहसुन ज़रूर खाना चाहिए। ऐसे बहुत से लोग हैं जो कि गैस, एसिडिटी और पेट की परेशानियों से जूझ रहे हैं। तो, तो अगर आप भी पेट की परेशानियों से जूझ रहे हैं तो आपको कच्चा लहसुन खाना चाहिए। यह एसिडिटी और गैस को दूर करता है और पेट के लिए फ़ायदेमंद है। दोस्तों कच्चा लहसुन पेट के कीड़ों के लिए भी फ़ायदेमंद है। बच्चों को अक्सर पेट के कीड़ों की समस्या हो जाती है या फिर पेट में बैक्टीरिया हो जाते हैं जिनसे उन्हें काफ़ी ज़्यादा परेशानी हो जाती है, तो बच्चों को कच्चा लहसुन ज़रूर देना चाहिए। दोस्तों बीपी में यह बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है। बहुत से लोग हैं जिन्हें हाई बीपी की प्रॉब्लम रहती है, तो हाई बीपी वालों को भी कच्चा लहसुन ज़रूर खाना चाहिए। यह कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, खून को पतला करता है, जिस-, जिससे कि आपका हाई बीपी की प्रॉब्लम कम हो जाती है और कम बीपी रहता है। तो दोस्तों यह मुख्य फ़ायदे हैं कच्चा लहसुन खाने के। अब हम बात करते हैं कि किन लोगों को कच्चा लहसुन नहीं खाना चाहिए। दोस्तों जैसा कि मैंने शुरू में बताया कि कच्चा लहसुन बीपी को कंट्रोल करता है, यानी कि बीपी को कम करता है। तो अगर आपका बीपी पहले से ही कम रहता है तो आपको कच्चा लहसुन नहीं खाना चाहिए। दोस्तों कच्चा लहसुन लीवर के लिए भी घातक हो सकता है। अगर आपको पहले से ही लीवर की कोई समस्या है तो लीवर के मरीजों के लिए कच्चा लहसुन नहीं बना। दोस्तों अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो प्रेगनेंसी में भी इसे नहीं खाना चाहिए। इसकी तासीर बहुत ज़्यादा गर्म होती है, तो प्रेगनेंसी में गर्म गर्म तासीर वाली चीज़ें नहीं खानी चाहिए। दोस्तों अब हम बात करते हैं कि कच्चा लहसुन कैसे खाना चाहिए, सही तरीका क्या है। दोस्तों सुबह खाली पेट दो कलियां कच्चे लहसुन की गर्म पानी के साथ ज़रूर खानी चाहिए। अगर आप ऐसे नहीं खा सकते तो आप कच्चे लहसुन की चटनी बनाकर भी खा सकते हैं। इसके अलावा भून कर भी खा सकते हैं।
अगर इन सभी चीज़ों से आपको एलर्जी है तो कच्चे लहसुन की गोलियां भी आती हैं, वो भी खा सकते हैं, या फिर सब्ज़ी में तो खा ही सकते हैं। तो ये थे कच्चे लहसुन के फ़ायदे और किन लोगों को नहीं खाना चाहिए। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। मिलते हैं नई वीडियो में। Thank you, thank you so much.